पति Kamal Haasan, संपत्ति 450 करोड़, कई महँगी गाड़ियाँ और आलीशान घर। बेटी श्रुति हसन, संपत्ति 45 करोड़, महँगी गाड़ियाँ और दो आलीशान घर। छोटी बेटी अक्षरा, संपत्ति 14 करोड़। माँ Sarika, कमाई महज ढाई हजार रुपए और दाने दाने को मोहताज। क्या कभी ऐसा हो सकता है कि जिसके आगे दौलत का इतना बड़ा भंडार लगा हो, उसे पैसे कमाने के लिए दिहाड़ी करनी पड़ रही हो? इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के सबसे सफल एक्टर्स में से एक Kamal Haasan की तलाकशुदा बीबी Sarika की जिंदगी अब कौड़ियों में चल रही है। अपने दौर की सुपरहिट एक्ट्रेस रही Sarika पाई पाई को मोहताज हो गईं, लेकिन उनकी मदद करने कोई नहीं आया। Sarika ने पहली बार खुलासा किया है कि lockdown के दौरान उन्हें जबरदस्त आर्थिक तंगी से गुजरना पड़ा और वो जीने के लिए तीन हजार रुपए भी नहीं कमा पा रही थीं। ये सच है कि फिल्मी दुनिया जो पर्दे पर नजर आती है, हकीकत में उससे काफ़ी अलग होती है। Sarika ने अपने लेटेस्ट interview में अपने इस बुरे दौर की पूरी कहानी सुनाई है। उन्होंने बताया है कि lockdown के दौरान उनकी हालत इतनी खराब हो गई थी कि उनके सारे पैसे खत्म हो गए थे। Sarika ने बताया कि उस दौरान उन्हें थिएटर में काम करना पड़ा, जहां उन्हें दो ढाई हजार रुपए मिल रहे थे। लेकिन इस मुश्किल वक्त में Sarika इतनी खुददार थीं कि उन्होंने ना ही Kamal Haasan से पैसे मांगे और ना ही अपनी बेटियों से कोई मदद ली। Sarika ने अपनी ज़िंदगी में सिर्फ परेशानियां ही देखी हैं। Sarika ने फिल्मी दुनिया में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट अपना काम शुरू किया था, लेकिन वो अपनी मर्जी से नहीं बल्कि मजबूरी में फिल्मी दुनिया में आई थी। दरअसल Sarika जब छोटी थी तो उनके पिता पूरे परिवार को छोड़कर कहीं चले गए थे। घर में कमाने वाला कोई नहीं था, इसलिए Sarika की मां पर घर की सारी जिम्मेदारी आ गई थी। इसी वजह से मां को सपोर्ट करने के लिए Sarika भी छोटी उम्र से फिल्मों में काम करने लग गईं। घर की खस्ता माली हालत के चलते Sarika कभी स्कूल नहीं जा पाई। Sarika जो भी कमाती उनकी मां रख लिया करती। Sarika के बड़े होने के बाद भी यही सिलसिला चलता रहा। अपनी मां के इस व्यवहार से तंग आकर Sarika ने घर छोड़ दिया और अकेले मुंबई जाकर रहने लगी। यही उनकी मुलाकात Kamal Haasan से हुई और दोनों करीब आ गए। दोनों लिव इन में रहने लगे और इसी दौरान Sarika ने एक बेटी को जन्म दिया जिसका नाम उन्होंने श्रुति हसन रखा। श्रुति के जन्म के बाद Sarika और Kamal Haasan ने शादी की। इसके बाद दोनों एक और बेटी अक्षरा के पेरेंट्स बने, लेकिन इसके बाद दोनों के रिश्ते में दरार आ गई। 2005 में दोनों ने आपसी सहमति से तलाक ले लिया, लेकिन तब Sarika को उनकी बेटियों ने तगड़ा झटका दे दिया। तलाक के बाद बेटियों ने Sarika के बजाय अपने पिता Kamal Haasan के साथ रहना ठीक समझा, जिससे Sarika काफी दुखी हुई थी। इस वजह से बेटियों से उनके संबंधों में दरार आ गई थी। हालांकि बाद में Sarika के रिश्ते अपनी बेटियों से ठीक हो गए, लेकिन आज भी वो बहुत खुददार हैं। Sarika आज भी अकेले रहती हैं और अकेले ही अपना गुजारा कर रही हैं। फिलहाल अब Sarika के हाथ में कुछ प्रोजेक्ट्स आए हैं जिनसे उनका खर्चा चलने लगा है, लेकिन फिल्म इंडस्ट्री की यही घिनौनी सच्चाई है। माँ के पास खाने को पैसे नहीं और उनका पूरा परिवार दौलत उड़ा रहा है। फिलहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट में बताइए और भी ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।